पश्कार किसान भाईयों स्वागत है आप सभी का आज 475 टेक्टर मिल गया कुछ भाईयों के कमेंट आ रहे थे और हंस का कल्टिवेटर है और दोस्तों ये कल्टिवेटर काफी हैवी होता है इसकी टांग पिछे गुनी होती जोर लगाने के बावजूद भी तो एक बार भा इससे पांसुपिछंतर से भी ज्यादा है ज्यादा भी नहीं कह सकते तो अच्छी कह सकते हैं मतलब उससे अच्छी गहराई के साथ देखो आप कल्टिवेटर काफी गहराई के साथ लगा रखा है और एक तो इसकी हैड्रोलिक जटका निमारती इस वाले ट्रैक्टर में देखना मैं आपको दिखाना चाहूंगा इस है अब देखो आप कितने गहराई पर ले गया ट्रीलर को देखो बताओ बैयरी से उन्तारीस एच्पी में ट्रैक्टर आता है मुझे कंफर्म नहीं है पूरा क्योंकि इसके कुछ मोटल उन्तारीस एच्पी में आये थे कुछ देखो आप देखो आप तीलर की गहराई तीलर की गहराई कम नहीं है बिलकुल भी देखो बताओ टीलर पुरा दान के जमीन में पर देखो आप 475 का कमाल तो बहुत ही अच्छा चला शिवं भाई पाचली वाड़े चला रहे है इस है घंट पाचली हमारे मम्मा जी के गव आप देख सकते हो इसका जो लोड है वो बहुत बढ़ियां है मतलब लोड लेनी की सब कैपी सीटी है वह अच्छी है और आप देखो आप बिलकुल बहुत ही अच्छी से चला एक बार दूनों लीवर डाउन करके चला के देख रहेंगे मुश्किल से मुझे लगता है यह और हो सकते चल भी जाए एक बार कोशिश करेंगे तो आने दो पास कोई ने एक बार जब यह प्रास को आ जाएंगे आपको दिखाऊंगा दूनों लीवर डाउन करके दोस्तों दूनों लीवर डाउन है अब आपको देखने वाड़ी बात है विश्वास रखना दूनों लीवर डाउन करके नहीं चल पाया दक्तर है चला ले आप देख सकते हो इसकी एल टू में कितनी ज़्यादा चाल है कमाल की बार एक महंदरा 255 युजारा नए मोडल का सागर बसोया खड़े है उदर हमारी गाड़ी खड़ी है शाय में क्योंकि दोस्तों अभी तीन चार दिन पहला ही गाड़ी फसकी थी तो बड़ी ही समसकत है आई हमने यह भारी खड़ी करने शुरू कर दी हमारे ममा जी का फोन भी आ रहा है टेक्टर बड़ी है चला जी सके हमें ला जवाब तो आप देख सकते हो टेक्टर को काफी अच्छा चलना है तो वीडियो जैसी भी लगी हो कमेंट करना धन्यवाद